नमस्कार मेरे चैनल में आपका स्वागत है तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे ब्लैक हेट्स और वाइट हेट को हटाने का बहुती आसान तरीका और घरेली उपाय जो हमारे घर में मजूद रहता है और इससे हम निजात पास सकते हैं यह बहुत बड़ी समस्या है हम लोगो के लिए जो नाग पर सफाइब करते हो लोग तो उस पर निशान भी पढ़ जाते हैं जो देखने में एक से दो दिन तक खराब दिखता है तो इससे हम निजात पास सकते हैं घर में बहुत आसान तरीके से क्रियोटिव रमा को सस्क्राइब करें और वीडियो की तुरंट नोटिफिकेसन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं तो आई ये देखते हैं इसे हमें कैसे बनाना है और कैसे इस्तिमाल करना है तो इसके लिए हमें चाहिए आदा चम्मस हमने चाह की पत्ती लिया है ये छोटी वाली चाह की पत्ती है बहुत बड़ी साइच के जवाती हो हमें नहीं लेना है अगर आपके पास बड़ी वाली चाह की पत्ती है तो इसे थोड़ा सा क्रस्ट कर ले छोटा कर ले तो ये हमने आदा जमस ले लिया है जितनी आपको आशुकत है उज़ाब से आप ले सकते हैं और हमें चाहिए दो पिंच हल्दी हल्दी एंटिसेप्टिक होती है यह बहुत फायदेबंद होती है इसे हमें स्किन पर लगाएंगे तो हल्गा सगर घाव होता है तो इसके लिए फायदेबंद होती है और हमारी स्क लिए और इसका अद्वाइबा पारट मैंने काट लिया है तो इसका रस के ने दर हम ड्लेंगे से इसे अच्छी तरीके से मि्क्स कर लेंगे में अच्छे से मिला लेना है तो अब हमें क्या करना है जो हमने निबू रखा है इसका रस में मेंने इसके डाला था तो इसी में से हमें जाए की पत्ती मैं अम शूर्डी को ले लेना है लोडिया है गता तरी के से तदीं को अउपर लगा लेना है और और अम यह एस के सबुस्ट रह यह तरिकरे से अब आ जल्गे जहीं टेक्तों कर को को हमें लगना है बस इसी तरीके से बराबर हमें लगाते रहना है लगाते रहना है इसे ही यह बहुत ही जादवी एसर करता है हमें पारला जाने के जरोत नहीं है पैसा खर्च करने के जरोत नहीं है किसी डाउटर के पास जाने जरोत नहीं है और यह सारे तरीके हमारे घरीलू उपायज होते ह हैं इसे हमें प्कुत आयदा होता है हैं इसी तरीके से और लगाए है तो आप देख सकते हैं इसकी इसन किसा मेरे बल्लेक हर्ट होते हैं वाल्ट हैस होते हैं वह भी साप हो जाते हैं ना पिर जिस जगाब पर हमारे blackheads या whiteheads होते हैं बिल्कुल clean हो जाते हैं तो इस तरीके से आपको लगाना है और इसे लगाने के बाद हमें दो मिनटक छोड़ देना है तो आप देख सकते हैं यहाथ पर मैंने जो यह बेटर को लगाया है काफी सुखने लगा है तो आप इस तरीके से लगा कर हैं अगर आप मेरा चैनल से स्राइब कर लेंगे तो आपको यह सारी चीजे देखनों के मिलेंगी हमें इसे नार्मल माटर से धो लेना है तो चलिए इसे हम धो करके आते हैं तो दिखाएंगे तो दे सकते हैं कि मेरी स्किन हाथ की स्किन किस तरीके से बिल्कुल clean हो गई है तो इस तरीके से आप इस बेटर को बनाईए और आपको जब भी टाइम हो घर में दिन भर में किसी भी टाइम आप इसे लगाए इस्तिमाल करिए आपको पारलर जाने की जरूत नहीं है और घर में ही आपको यह बहुत अच्छा जादूी असर देगा तो आप इस तरीके से इसे बनाईए और लगाईए फिर हमें कमेंट करके जरूर बताईए कि आपको मेरी ये रेमेडी कैसे लगी आपको मेरा ये टिप कैसा लगा तो फिर मिलेंगे एक नए एमेजिन टिप के साथ तब तक के लिए नमस्कार धन्यवार